हेलो, आप सभी का फिर से स्वागत है आपके अपने channel exam news by Uday sir में। दोस्तों, इस वीडियो में 25 प्लस प्रश्न हैं और ये क्लास आपकी अलग से एक मॉक टेस्ट हम कह सकते हैं। तो आप देखना आपकी तैयारी कैसे चल रही है, कितने आप प्रश्न ठीक कर सकते हैं, क्योंकि आने वाले समय में बहुत सारे EXAM होने हैं। कल भी एक लेटर आया है EXAM से संबंधित, तो अब आपके पास अच्छा समय है, आप अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। और साथ के साथ आपकी इवनिंग में इस चैनल पर अलग से एक क्लास होती है, नौ बजकर पंद्रह मिनट पर वो क्लास स्टार्ट होती है, लाइव सेशन होता है, तो उसे भी ज़रूर देखें, उस क्लास को मिस बिल्कुल ना करें, क्योंकि अच्छे लेवल के प्रश्न होते हैं, डेली क्लास होती है, वो क्लास आपकी अलग है और ये जो वीडियो आपकी अलग है, तो वो भी आपको मिलती रहेगी समय समय पर, क्लास आपकी डेली चलती रहेंगी। और यहाँ पर आपके लिए अलग से कुछ अलग प्रयास हमने अपनी तरफ से किया है, तो आप यहाँ से अपना स्कोर भी चेक कर सकते हैं। अच्छे प्रश्न है भाई इस वीडियो में। निम्न में से राजा चूड़ामन का संबंध किस जिले से है? तो पहला प्रश्न आपके सामने है, इसका जो राइट आंसर है बिल्कुल फरीदाबाद से उनका संबंध है। और जो बलरामगढ़ है, क्या नाम है, बलरामगढ़ है, जिसे हम बल्लमगढ़ के नाम से जानते हैं, वहाँ से राजा चूड़ामन है और वहीं से राजा नाहर सिंह का संबंध है। ध्यान रखना इस बात का। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने है, निम्न में से शहजादा मोहम्मद आजम का संबंध किस जिले से है? तो ये जो शहजादा मोहम्मद आजम है ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से संबंध रखते हैं, तो आपको इसका आंसर देना है इनका संबंध कहाँ से है, तो ये आपके हिसार से है। हिसार बिल्कुल सही आंसर है। साप्ताहिक पत्रिका भारत निर्माण का संबंध किस प्रमुख व्यक्ति से है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा, साप्ताहिक पत्रिका भारत निर्माण का संबंध किस प्रमुख व्यक्ति से है, इसका जो सही आंसर है चंद्रभानु गुप्ता। राइट आंसर क्या रहेगा? चंद्रभानु गुप्ता रहेगा। ठीक है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है, बहुत अच्छे लेवल का प्रश्न मैं कह सकता हूँ। नेक्स्ट प्रश्न, हरियाणा में नाथ संप्रदाय के ग्रंथ किस भाषा में लिखे गए हैं? हरियाणा में नाथ संप्रदाय के ग्रंथ किस भाषा में लिखे गए हैं? ये प्रश्न एक दो बार EXAM में आया है, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा शारदा लिपि। और नाथ संप्रदाय का संबंध हरियाणा के किस जिले से है? रोहतक से है, जो कि चौरंगी नाथ है, मस्तनाथ है, तो आपको संबंध रखना उनका डिस्ट्रिक्ट है, रोहतक से संबंध रखते हैं, तो उनका संबंध किससे है? शारदा लिपि से है। हरियाणा में पिछड़ा वर्ग के अंतर्गत जाति की कुल संख्या कितनी है? पिछड़ा वर्ग के अंतर्गत जाति की कुल संख्या कितनी है? यानी जो पिछड़ा वर्ग के अंतर्गत जाति आती है उनकी संख्या कितनी है? साठ, पचास, इकहत्तर, चौरासी। इसका जो सही आंसर है इकहत्तर रहेगा, सी बिल्कुल सही आंसर है। निम्न में से किस जिले के अंतर्गत सबसे अधिक अंगूर का उत्पादन होता है? ये तो इजी प्रश्न है, बिल्कुल आसान प्रश्न है। किस जिले में सबसे अधिक अंगूर का उत्पादन होता है? तो इसका जो सही आंसर रहेगा कुरुक्षेत्र, ये बिल्कुल सही आंसर है। सिटी ऑफ वार हीरो किसे कहते हैं? सिटी ऑफ वार हीरो किसे कहते हैं? बिल्कुल इसका जो सही आंसर है सिटी ऑफ वार हीरो किसे कहते हैं? भिवानी बिल्कुल सही आंसर है। किसे कहते हैं? भिवानी को कहते हैं।
निम्न में से किस जिले को आम का शहर कहते हैं? निम्न में से किस जिले को आम का शहर कहते हैं? मैं आपको बता रहा हूँ इस वीडियो में, आमों का मेला पिंजौर पंचकुला में लगता है, जो कि उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में स्टार्ट हुआ है, जबकि आम सबसे अधिक आपके कहाँ पर होते हैं? अम्बाला में होते हैं। तो ए बिल्कुल सही आंसर है। साहित्य नगरी से किस जिले का संबंध है? या फिर मैं सीधा यही बोलूँ आपसे, साहित्यिक नगरी किसे कहते हैं? बिल्कुल ऐसे प्रश्न घुमाकर भी पूछ सकता है आपसे। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा, साहित्यिक नगरी किसे कहते हैं? सिरसा। सिरसा बिल्कुल सही आंसर है। और इस वीडियो में पच्चीस ही प्रश्न है, ज़्यादा प्रश्न नहीं है। और जो इवनिंग में क्लास होती है उसमें पचास प्लस प्रश्न होते हैं, अच्छे लेवल के प्रश्न होते हैं, वो क्लास ज़रूर देखें। अगर किसी भाई ने वो क्लास हमारी अब तक की नहीं देखी है तो प्ले लिस्ट में हमने अलग से H S C, H C S या सी टी के नाम से अलग सीरीज की जो प्ले लिस्ट बनाई है, वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। वहाँ पर आपको सारी वीडियो मिल जाएंगी अलग से। जो लाइव सेशन चल रहा है वो सारी जो न्यू वीडियो आ रही हैं आपको वहाँ पर सारी मिल जाएंगी प्ले लिस्ट में। हरियाणा के किस ज़िले में सबसे अधिक तरबूज खरबूज का उत्पादन होता है? किस किस का होता है? तरबूज और खरबूजा का उत्पादन होता है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा यमुनानगर। तो मैं यमुनानगर के साथ जाऊंगा, सी बिल्कुल सही आंसर है। हरियाणा के सूफी संत का गुलाम जिलानी, जो कि सूफी संत एक है गुलाम जिलानी उनका नाम है, वो रोहतक की क्या प्रसिद्ध रही है? यानी कि मैं आपको यहाँ से प्रश्न की जो लैंग्वेज समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, जो सूफी संत है गुलाम जिलानी, उनका रोहतक से संबंध है और रोहतक की उनकी क्या प्रसिद्ध रही है? रागनी प्रसिद्ध रही है, लोकगीत प्रसिद्ध हैं, काव्य या चौपाइयाँ। और दोस्तों स्क्रीन पर आपके सामने नंबर है, यहाँ से आप हरियाणा Gk का बैच ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ से आप प्रैक्टिस सेट ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ से आपको एक हज़ार जो हार्ड सीरीज है हमारी, एक हज़ार अच्छे लेवल के जो प्रश्न होते हैं वो भी यहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप ये सभी एक साथ लेना चाहते हैं, न्यू पैटर्न पर वीडियो क्लास भी रहेगी, करंट अफेयर भी रहेगी हरियाणा की, तो ये सब कुछ एक सौ निन्यानवे रुपये में अवेलेबल है, मात्र ये फीस रहेगी। और जिस भाई को लगता है कि मुझे केवल एक हज़ार सिलेक्टेड हरियाणा Gk के प्रश्न चाहिए, वो हमने बड़ी मेहनत से मेंटेन किए हैं, दस बारह प्लस बुक हैं और विकीपीडिया का प्रयोग करके तब हमने एक हज़ार प्रश्न बनाए हैं, तो वो भी आप ले सकते हैं, निन्यानवे रुपये में आपको मिल जाएंगे। फिलहाल ऑफर में है, बाद में इसकी फ़ीस भी बढ़ सकती है। और जिस भाई को लगता है कि हमें हरियाणा Gk के प्रैक्टिस सेट चाहिए तो वो भी आप ले सकते हैं, इकतीस रुपये में बीस सेट आपको मिल जाएंगे, हर सेट में पच्चीस प्रश्न है। और ये सब कुछ आप इकट्ठा चाहते हैं करंट अफेयर के साथ, दो हज़ार बीस की करंट अफेयर हरियाणा Gk की या फिर दो हज़ार इक्कीस की करंट अफेयर हरियाणा की, तो ये भी आपको मिल जाएगी। सब कुछ एक सौ निन्यानवे में अलग अलग से मैंने आपको चार्ज बता दिया, तो जल्दी से इस ऑफर का फ़ायदा आप उठा सकते हैं। इसका जो राइट आंसर रहेगा चौपैया डी बिल्कुल सही आंसर है भाई, डी बिल्कुल सही आंसर रहेगा।
तराशे हुए तराशे हुए पत्थर किसका एक प्रमुख उपन्यास है? इसका जो राइट आंसर रहेगा हेमराज निर्गम, बी बिल्कुल सही आंसर है। हरियाणा शहीदी दिवस कब मनाया जाता है? हरियाणा शहीदी दिवस कब मनाया जाता है? तो ये प्रश्न भी EXAM में कई बार हमने देखा है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा हरियाणा शहीद दिवस, यानी कि शहीद ही है, शहीद अलग है और शहीद ही अलग है, ठीक है। और इसका जो राइट आंसर रहेगा तेईस सितंबर। तो मैं तेईस सितंबर की बात कर रहा हूँ और आप कमेंट के द्वारा बताएंगे किसकी याद में मनाया जाता है हरियाणा में शहीदी दिवस। आप मैसेज करें और हमें बताएं इसके बारे में। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, ग्राम सेवक पत्र का संपादक कौन है? ग्राम सेवक पत्र का संपादक कौन है? ग्राम सेवक पत्र का संपादक कौन है? इसका जो राइट आंसर रहेगा लाला हरदेव शाह। और इनका संबंध कहाँ से है? हिसार से। 1936 में ग्राम सेवक इन्होंने पत्र निकाला है, तो ध्यान रखना इस बात का। झज्जर गुरुकुल की स्थापना कब हुई? बिल्कुल कई बार EXAM में आया है प्रश्न, झज्जर गुरुकुल की स्थापना कब हुई? इसका जो सही आंसर है 16 मई 1915। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के प्रमुख नेता मिर्जा अली बख्श का संबंध किस जिले से है? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के प्रमुख नेता मिर्जा अलावी बख्श का संबंध किस जिले से है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा रोहतक। तो ये कहाँ से संबंध रखते हैं? रोहतक से ये संबंध रखते हैं। वेलोड्रम स्टेडियम कहाँ पर है? वेलोड्रम स्टेडियम कहाँ पर है? कुरुक्षेत्र, करनाल, भिवानी, रोहतक। तो इसका जो सही आंसर रहेगा, बिल्कुल जो राइट आंसर है, वेलोड्रम स्टेडियम आपका कहाँ पर है? तो ये आपका कुरुक्षेत्र में है। कुरुक्षेत्र बिल्कुल सही आंसर है। गौतम ऋषि का संबंध किस जिले से है? और गोंदर एक स्थान है जहाँ से गौतम ऋषि संबंध रखते हैं, और वो आपका स्थान कहाँ पर है? करनाल में है। कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है वो? करनाल के अंतर्गत आता है। तो ऋषियों से संबंधित भी प्रश्न EXAM में आते हैं भाई, कई बार हमने देखा है। चलो इसका आंसर दें। तेरह सौ सत्तावन सॉरी तेरह सौ सत्ताईस में तोमर अभिलेख में हरियाणा को किस नाम से जानते हैं? ये दो शब्द एक से हैं, लेकिन इसमें ना जो शब्द हिंदी की जो भाषा है, शुद्ध अशुद्ध की हम बात करें या फिर बिल्कुल उसी के नाम से जानते हैं, और ये दोनों आए हैं भैया EXAM में, हरियाणा हरियाणा दोनों आए हैं ऑप्शन में, लेकिन यहाँ पर भी Hssc ने अपने अनुसार आंसर माना है। फिलहाल तो हम हरियाणा कैसे लिखते हैं, ऐसे लिखते हैं, लेकिन कब की बात हो रही है, ये बात हो रही है तोमर अभिलेख में तेरह सौ सत्ताईस की, तो उस समय ये आंसर रहेगा भाई, बिल्कुल ध्यान रखना इस बात का। चलो, सांग की खोज किसने की? सांग की खोज किसने की? रिचर्ड टेम्पल के द्वारा इसकी खोज की गई है। राइट आंसर रहेगा रिचर्ड टेम्पल। हरियाणा के संगीत पर शोध किसने किया? हरियाणा के संगीत पर शोध किया गया भाई, किस पर शोध किया गया है? तो आप इसका आंसर दे सकते हैं, हरियाणा के संगीत पर शोध किया गया है, तो इसका जो सही आंसर है पंडित लक्ष्मीचंद। मैं ए के साथ जाऊंगा, ए बिल्कुल सही आंसर है भाई। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, गांधी ग्राम किसे कहते हैं? गांधी ग्राम किसे कहते हैं? तो मुसलमान जब भारत छोड़कर जा रहे थे, उन्नीस सौ सैंतालीस की बात है, तो उस समय ये जो गांधी जी हैं उनके सामने रास्ते में लेट गए और उन्होंने ये बोला कि आप भारत छोड़कर ना जाएं, अगर आपको भारत छोड़ना तो आपको मेरी शरीर के ऊपर से गुजरना होगा, इस लाश के ऊपर से आपको जाना होगा, तभी आप भारत छोड़ सकते हैं। और उनकी बदौलत आज जो मुसलमान हमारे देश में हैं, उन्होंने उस समय अच्छा प्रयास किया अपनी तरफ से, और होना भी चाहिए, जाति की जो भेदभावता है वो समाप्त होनी चाहिए, बिल्कुल सही काम किया था। तो उसी के नाम से जो स्थान पूछा गया भाई कहाँ पर वो लेटे थे रास्ते में, तो इसका जो सही आंसर रहेगा घासेड़ा ग्राम है, जो कि आपका मेवात में है। ठीक है, गांधी पार्क के नाम से आता है तो मेवात में है। ठीक है, ध्यान रखना, गांधी पार्क आपका कहाँ पर है? मेवात में है, और घासेड़ा ग्राम भी आपका मेवात में है। ठीक है, और गांधी का सेवक एक अमीलाल है, पंडित अमीलाल है, जो अम्बाला से संबंध रखते हैं, तो ठीक है, उसे गांधी का सेवक कहते हैं। इंपॉर्टेंट प्रश्न बनते हैं भाई यहाँ से कई बार। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, उन्नीसवीं शताब्दी का प्रसिद्ध सांगी कौन है? उन्नीसवीं शताब्दी का प्रसिद्ध सांगी कौन है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा पंडित नेतराम। कौन है भाई? पंडित नेतराम है उन्नीसवीं शताब्दी के प्रसिद्ध सांगी। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, राजपूत शासक नीम का संबंध कौन सी शताब्दी से है? एक राजपूत शासक है नीम, और मैं आपको डिस्ट्रिक्ट बता दूं ये भिवानी से संबंध रखते हैं। तो शताब्दी आपसे पूछी गई है इस प्रश्न में, तो इनका संबंध कौन सी शताब्दी से है? तो राइट आंसर रहेगा चौदहवीं शताब्दी। एक संत ईसरदास हैं, संत नित्यानंद, सॉरी संत नित्यानंद हैं, ठीक है, वो भी चौदहवीं शताब्दी से संबंध रखते हैं। रानी का किला है वो भी चौदहवीं शताब्दी का है। ठीक है, शेख मूसा की मज़ार है, किसकी है? शेख मूसा की मज़ार है, वो भी चौदहवीं शताब्दी से संबंध रखती है। ठीक है, तो वो प्रश्न भी आपको ध्यान रखना और इसका भी आंसर आपको देना है चौदहवीं शताब्दी, डी यानी कि सी बिल्कुल सही आंसर है। तो आज की वीडियो में फिलहाल चौबीस ही प्रश्न है और उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो ज़रूर अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी है तो जो नए साथी हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और दोस्तों आप सभी ने इस वीडियो को यहाँ तक देखा, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।